हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। ये एक Guidance video है जो कि आपका M E G 11 American novel, ये उसी की Guidance video है। और इस पे कमेंट था कि इस पे भी कैसे प्रिपेयर करना है, ये उसको डिस्कस करें। तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर और you can say important question paper और जितने भी प्रीवियस ईयर में आए हुए हैं इसके ऊपर एक नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे, क्योंकि अगर हम सेम वीडियो में डिस्कस करेंगे तो वीडियो में भी लॉन्गर और बहुत लेंथी जो वीडियोस हो जाती हैं तो एक जो इंटरेस्ट होता है वो कहीं कहीं लैक हो जाता है। तो इसमें हम सिर्फ पेपर के पैटर्न को डिस्कस करेंगे कि कैसे आपको स्टार्ट करना है प्रिपरेशन। क्वेश्चंस की बात नहीं करेंगे, क्वेश्चंस जितने भी इंपॉर्टेंट है वो नेक्स्ट वीडियोस में डिस्कस करेंगे, नेक्स्ट वीडियो में। तो अगर मैं बात करूँ तो ये अमेरिकन नोवेल है और इसमें 9 नॉवेल्स हैं। जैसे कि अगर आपने इसका सिलेबस देखा होगा तो आपने देखा होगा कि इसमें 9 नॉवेल्स हैं, राइट। और जो इसका क्वेश्चंस आते हैं वो ऐसे आते हैं जैसे कि ये पार्ट ए और पार्ट बी दो पार्ट में डिवाइड होता है। ये जो पेपर है, पार्ट ए में दो क्वेश्चंस आते हैं, उनमें से कोई एक क्वेश्चन अटैम्प्ट करना होता है, और पार्ट बी में आपको 9 क्वेश्चंस मिलते हैं और 9 क्वेश्चंस में से कोई आपको 4 क्वेश्चंस अटैम्प्ट करने होते हैं। अब बात करें कि ये जो नॉवेल्स हैं, सपोज़ 9 नॉवेल्स हैं, तो 9 नॉवेल्स में से जब क्वेश्चन आता है, पार्ट ए जो है वो ऐसा आता है कि जैसे कि आपसे पूछ लिया जाता है ये जो कंप्लीट नोवेल है इस टाइम पीरियड के बारे में, जैसे कि क्वेश्चन हो सकता है what are the major concern of the nineteen century American novel, कि सबसे ज़्यादा मेजर कंसर्न कौन थे इसके बारे में बताइए। और इसी के ऑप्शन में जो क्वेश्चन आया हुआ है, ये क्वेश्चन आया है 2018 जून में, जो मैं अभी डिस्कस कर रही हूँ। Discuss critically the influence of translation translationism, discuss the influence of two American writers of your choice. किसी भी दो अमेरिकन राइटर को हमें डिस्कस करना है। तो मतलब ये है कि जो पहला क्वेश्चन आता है वो ये जो कंप्लीट 9 नॉवेल्स हैं आपकी, ये पूरी अमेरिकन नोवेल है, ठीक है। तो उस टाइम पीरियड का आपसे पूछ लिया जाता है कि इस टाइम पीरियड पे क्या था क्या नहीं था, या फिर किस चीज़ से इन्फ्लुएंस हुए थे। इस तरह का जो क्वेश्चन नंबर 1 है वो आता है। जैसे ये कभी-कभी ये भी पूछ लिया जाता है discuss and details the major thematic concern of American novel in nineteen century. कभी-कभी इसको डायरेक्ट ऐसा पूछा जाता है कि अमेरिकन नोवेल को बताओ, और कभी-कभी नाइनटीन सेंचुरी से पूछ लिया जाता है। मतलब कि ये जो कंप्लीट आपकी बुक है, ये जो आपकी एम ई जी 11 है, इसमें जितनी भी नोवेल हैं इनसे रिलेटेड क्वेश्चन आता है। सो आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि जो क्वेश्चन 1 है वो कंपलसरी है, उनमें से एक करना। अट-, इस पर नोट आता है attempt any one question from section A and attempt any 4 from section B. तो नोट पढ़ना बहुत ज़रूरी है। तो ये तो बात हुई कि पेपर का पैटर्न कैसे आता है। अब आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं है और आप इसको करना चाहते हैं, तो जब आप देखेंगे इसमें जितनी भी नॉवेल्स हैं, जैसे नॉवल जो इसकी 1 है वो है the last of the Mohicans, उसके बाद इसमें सिस्टर कैरी है नेक्स्ट नंबर पे, नंबर टू पे। थ्री पे है आपकी the great Gatsby, after that light in August, black spring, the catcher in the rye, floating opera, और फ्लोटिंग ओपेरा के बाद है आपकी a house made of dawn and the colour purple. ठीक है, ये नाइन नॉवेल्स हो गई। और सेक्शन बी में आपसे क्वेश्चन भी नाइन ही पूछे जाएंगे, राइट। क्वेश्चन थ्री से लेके क्वेश्चन इलेवन तक जितने भी क्वेश्चंस आते हैं that is in part B. और अगर आपको पार्ट ए पार्ट बी समझ में नहीं आ रहा है तो जो क्वेश्चन आंसर की वीडियो आएगी उसमें आपको क्लियर हो जाएगी ये चीज़ें। अब क्या है, क्या आपके पास इतना टाइम है कि आप नाइन के नाइन नॉवेल्स को कवर करें? अभी तो टाइम है तो आप कर सकते हैं, क्योंकि इसका एग्ज़ाम I think आपका ट्वेंटी फोर या ट्वेंटी फाइव फेबररी को है, तो आप इसे कंप्लीट कर सकते हैं। और अगर इसकी कुछ इंपॉर्टेंट नॉवेल्स की बात करें तो इसमें से क्या है, अगर मैं बहुत इंपॉर्टेंट की बात करूँ तो एक दो नॉवेल्स अगर आप स्किप कर देंगे तो भी आपका बहुत अच्छे से जो काम है वो हो जाएगा। जैसे कि आपको कवर करना है नॉवल वन कीजिए आप, द लास्ट मोहिकन, जो इम्पोर्टेंट है वो लिखिए, लास्ट मोहिकन नहीं छोड़ना है आपको, करना है। सिस्टर कैरी करना है, दो हो गई। द ग्रेट गैट्सबी तीन, लाइट इन अगस्त चार, the catcher in the rye पाँच। और इसके बाद आप कर लीजिए ये जो लास्ट की दो नॉवेल्स है, a house made of dawn और द कलर पर्पल। मतलब क्या कि आप छः सात भी कर लेंगे, अगर आप इसमें से टोटल नाइन में से कोई दो छोड़ देंगे तो भी जो आपका एग्ज़ाम है, जैसे कि जो छोड़ना है अगर मैं उनकी बात करूं तो ब्लैक स्प्रिंग और फ्लोटिंग ओपेरा, अगर इन दोनों को आप छोड़ देंगे तो भी है कि आप अपने बहुत ईजिली तरीके से आप अपना क्वेश्चन पेपर अटेम्प्ट कर पाएंगे। और अगर आप द बेस्ट चाहते हैं तो अगर आप पूरी करते हैं that is your bonus, right, कि आप पूरा कर लीजिए। और अगर आपको स्मार्ट मूव चाहिए तो आप इन दोनों को छोड़ के बाकी सारा कंप्लीट कर लीजिए। जो फाइव नंबर पे है ब्लैक स्प्रिंग और फ्लोटिंग ओपेरा, लेकिन अगर आप इन दोनों को छोड़ रहे हैं तो बाकी जितने भी आप करेंगे सेवन नॉवेल्स वो बहुत प्रॉपर तरीके से करेंगे। तो ये तो बात हो गई एक स्मार्ट तरीके से किस तरीके से आप लिखेंगे, मतलब किस तरीके से आपको प्रिपरेशन स्टार्ट करनी है। जैसे कि मैंने थंब पे भी लिखा है कि बिल्कुल लास्ट मोमेंट पे अगर आपने क-, पूरे साल भी कुछ नहीं पढ़ा है, लास्ट के मंथ्स में भी कुछ नहीं पढ़ा है, तो अभी इन चार पाँच दिनों के अंदर आप बहुत अच्छा कर सकते हैं। नेक्स्ट थिंग इज़ कि जो क्वेश्चंस रिपीट हो रहे हैं, जैसे मैं आपको क्वेश्चन आंसर की वीडियो प्रोवाइड करूँगी, जो रिपीटेड क्वेश्चंस हैं आप उनको गो थ्रू कीजिए। हर नोवेल से एक क्वेश्चन आता है, हर एक नोवेल से एक क्वेश्चन ज़रूर आता है। इसीलिए जो आपका सेक्शन बी है उसमें नाइन क्वेश्चंस होते हैं और आपकी टोटल नंबर ऑफ नॉवेल्स भी कितनी है, नाइन है। कभी-कभी होता है कि एक ही नोवेल से दो क्वेश्चन पूछ लिया, ये बहुत रेयर होता है, पर आठ तो ऐसा है कि आठ क्वेश्चन आठ नोवेल से तो आपको मिलेंगे मिलेंगे। तो स्मार्ट मूव कीजिए और अपना पढ़ना स्टार्ट कीजिए। अब बात आती है how to write answers.
तो क्वेश्चन पे डिपेंड करता है कि आपको आंसर कैसे लिखना है। जैसे कि अगर एग्जांपल के लिए मैं बोलूँ, what role does Sophia play in the novel the colour purple, कि कलर पर्पल में जो सोफिया का एटीट्यूड था वो कैसा प्रेजेंट किया गया है, तो इसके बारे में आपको लिखना है। तो एक तो तरीका होता है कि आप थोड़ा सा राइटर के बारे में बता दीजिए जिन्होंने इसे लिखा है। आफ्टर that जैसे ही आप राइटर के बारे में बता देते हैं दो तीन लाइनों में, और कुछ दो चार लाइनें ऐसे रख लीजिए जो आपको हर एक आंसर में डालनी है, लाइक ही और she is a famous writer और इन्होंने बहुत अच्छा कंट्रीब्यूशन किया, इनके जो वर्क है वो बहुत रिमार्केबल है, these are the you know basic lines, तो आप इनको लिख सकते हैं। आफ्टर that आप बात कीजिए बिल्कुल शॉर्ट में फोर फाइव लाइन्स में कि जो नोवेल है वो किस चीज़ को रिफ्लेक्ट करती है, like you know basic theme क्या है इसका, किस चीज़ को मेन फोकस करती है। उसको लिखने के बाद आप करेक्टर्स पे आ जाइए कि करेक्टर्स क्या हैं किसी भी पर्टिकुलर नॉवल के। जैसे कि अगर कलर पर्पल है तो इसमें कौन-कौन से करेक्टर हैं उन सबको आप मेंशन कर दीजिए। तो जब आप इतनी सारी चीज़ें लिखेंगे मुझे लगता है डेढ़ से दो पेज आप आराम से भर सकते हैं। आफ्टर that आप क्वेश्चन पे आइए कि क्वेश्चन आपसे क्या पूछा हुआ है। जैसे कि क्वेश्चन है what does the Sophia role, तो सोफिया का रोल लिखना शुरू कर दीजिए। जहाँ जहाँ पे भी उसका इंटरेक्शन हुआ है दूसरे करेक्टर्स के साथ, या वो जो मैसेज दे रहा है सोफिया नाम का करेक्टर, इसको पूरा इलेबोरेट कर दीजिए। और इलेबोरेट करने के बाद अगर आपके पास पेजेस बचते हैं, like I told you earlier also कि जो आपका क्वांटिटी ऑफ पेजेस हैं उनको क्वेश्चंस में डिवाइड कर दीजिए। लाइक अगर 25 पेज की सीट मिली है तो 5 पेजेस फॉर ईच क्वेश्चन। तो अगर उन 5 पेजों में से थोड़ी बहुत जगह बची हुई है आंसर कंप्लीट करने के बाद, सोफिया के बारे में बताने के बाद, तो आप क्या करेंगे, उसमें आप उसके राइटिंग टेक्निक लिख सकते हैं, राइटर के बारे में लिख सकते हैं, या फिर आप अपनी समरी कर सकते हैं। ये तो बात हुई तब जब आपको क्वेश्चन टू द पॉइंट आएगा। सपोज क्वेश्चन आपसे पूछा गया है सेम क्वेश्चन, लेकिन आपको इसका एग्जैक्ट नहीं पता कि उसका रोल क्या है, या आप you know you are not able to write in a proper manner of Sophia's role, तो आप क्या करेंगे, सेम फॉर्मेट, राइटर के बारे में बताया है, आफ्टर that novel के बारे में बताओ, करेक्टर्स के बारे में बता-, बताओ। करेक्टर्स के बारे में बताने के बाद आप क्या करेंगे, समरी लिख दीजिए। बिकॉज जब आप समरी को स्टेप बाय स्टेप इलेबोरेट करते हैं तो जितने भी क्वेश्चंस हैं वो सारा कवर हो जाता है। समरी मीन्स what कि कंप्लीट स्टोरी की, नोवेल की, किसी भी पर्टिकुलर नोवेल या क-, किसी भी पर्टिकुलर ड्रामा की क्या स्टोरी नरेट की गई है, तो वो स्टोरी पूरा कंप्लीट आप लिख दीजिए। पर समरी को इम्पोर्टेंस कब देना है, जब आपको पर्टिकुलर क्वेश्चन पे आप ना लिख पा रहे हो, आपको समझ में ना आ रहा हो क्या लिखना है, तब लिखना है। अदरवाइज़ आप क्वेश्चन को गो थ्रू कीजिए, क्वेश्चन ना आए तो समरी तो है ही है, राइट। तो ये एक प्रॉपर तरीका है कि आपको किस तरीके से आंसर को प्रॉपर बैंड अप करना है, you know असेंबल करना है। अब आप बोलेंगे कि करेक्टर के बारे में ना पूछा हो तो देखिए, ना तो आपसे राइटर के बारे में पूछेगा अलग से कि राइटर के बारे में बताओ और वही पाँच नंबर बीस नंबर में दे दिया, ना ही आपसे करेक्टर के बारे में पूछेगा। लेकिन एक तरीका होता है कि आप सबसे पहले राइटर के बारे में बताओ, फिर उस नॉवल के बारे में दो चार लाइनों में एक्सप्लेन करो, आफ्टर दैट आप करेक्टर्स के नाम लिख दो। अगर नाम आप फ्लो चार्ट की हेल्प से लिखेंगे तो ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है, और अगर नहीं लिखना चाहते तो आप सिंपली नाम भी लिख देंगे तो भी आपका एक अच्छा इम्पैक्ट पड़ेगा कि जो चेकर है उसको पता चलेगा कि आपने प्रॉपर तरीके से इसको पढ़ा है, दैट्स वाई आपको सारे करेक्टर्स के जो नाम हैं वो याद हैं। तो ये हो गई कि आपको आंसर कैसे प्रेजेंट करना है। तो ये एक Guidance video है एम ई जी 11 से रिलेटेड, जिसमें मैंने डिस्कस किया कि पेपर का पैटर्न किस तरीके से आएगा, पार्ट वन और पार्ट टू में आएगा। मैंने आपको ये भी बताया कि स्मार्ट स्टडी क्या कहती है। स्मार्ट स्टडी ये कहती है कि जब नाइन क्वेश्चंस आएंगे और उनमें से हमें कोई फोर अटैम्प्ट करने रहेंगे पार्ट बी में, इट मीन्स व्हाट कि हम दो नॉवेल्स को अगर इग्नोर भी कर देंगे तो भी हमारा जो काम है, जो पेपर है, बहुत अच्छे से जो होगा। और वो दो नॉवेल्स कौन सी इग्नोर करनी है, कोई इंपॉर्टेंट नॉवल इग्नोर मत कर देना, मैं आपको फिर से बोल रही हूँ। आप इग्नोर कर सकते हैं ब्लैक स्प्रिंग को और फ्लोटिंग ओपेरा को, इन दो को आप इग्नोर कर सकते हैं, बिकॉज मैं जो भी बोल रही हूँ प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर देख के बोल रही हूँ। बाकी किसी नॉवल को इग्नोर मत करना, इन दोनों को इग्नोर कर सकते हो आप, ब्लैक स्प्रिंग और फ्लोटिंग ओपेरा। तो इस तरह से आपके पास सेवन नॉवेल्स रहेंगी, आप उनको प्रॉपर तरीके से कर सकते हैं। एंड अगेन I am repeating, अगर आपके पास टाइम है और आप कंफर्टेबल हैं, वर्किंग नहीं है या फिर घर में ज़्यादा काम नहीं है आपके पास, अ, काम इन द सेंस की, you know house wife नहीं है आप, बेबी नहीं है, तो फिर आप कंफर्टेबली नाइन के नाइन नॉवेल्स कंप्लीट कीजिए। सिलेबस ज़्यादा नहीं है और पेपर बहुत बहुत अच्छा आता है एम ई जी 11 का। So good luck to everyone. मिलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन आंसर की वीडियो में, जिसमें हम प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर और यू कैन से दैट जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं एम ई जी 11 के उनको डिस्कस करेंगे।